कभी ब्रिटेन के उपनिवेश रहे हांगकांग में राजनीतिक हंगामा थमने का नाम नहीं ले रहा। पहले से ही वहां प्रदर्शन हो रहे हैं जो कोरोना वायरस के दौर में भी नहीं थमे। जो लोग लोकतंत्र की मांग कर रहे थे अब उन्हें सजा का सामना करना पड़ रहा है। क्या है ये संकट और इसमें चीन की क्या है भूमिका, आज कवर स्टोरी में इसी की बात। कोरोना वायरस के इस दौर में हांगकांग का राजनीतिक हंगामा भी चर्चा में है। कोरोना के दौर में भी वहां पर प्रदर्शन होते रहे और अब गिरफ्तारियों का दौर जारी है। पहले वहां के लोकतंत्र समर्थक जाने माने नेता जोशुआ वोंग की गिरफ्तारी हुई और अब वहां के मीडिया टाइकून और लोकतंत्र समर्थक जिमी लाई को फर्जीवाड़ा करने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। अदालत ने लाई को जमानत देने से इनकार कर दिया और अगले साल अप्रैल में होने वाली सुनवाई तक उन्हें हिरासत में रहना होगा। लाई के ऊपर आरोप है कि उन्होंने किराए पर लिए कंपनी के ऑफिस में वो काम किया जिसकी इजाजत लीज एग्रीमेंट में नहीं थी। उनकी कंपनी एप्पल डेली नाम का लोकप्रिय टैबलॉइड छापती है जिसमें अक्सर हांगकांग और चीन के नेताओं की आलोचना होती है। लाई पर पहले भी कई मुकदमे चले हैं, मगर कभी भी उन्हें दोषी नहीं पाया गया। जेल जाने से पहले बीबीसी को दिए इंटरव्यू में जिमी लाई ने कहा कि सरकार विरोधी आंदोलनकारियों को डराने के लिए उन पर यह मुकदमा चलाया जा रहा है।
You know, if they can induce fear in you, that's the
किसी को काबू करने का सबसे आसान तरीका है उसके अंदर डर पैदा कर देना। ये किसी को काबू करने का सबसे सस्ता और कारगर तरीका है।
and they're very, you know, they're really,
वो इस तरीके को इस्तेमाल करने में माहिर हैं।
you know, that's, that's what
हमें बस इतना करना है कि डर को खुद पर हावी ना होने दें।
don't let fear.
डर पैदा करने की उनकी कोशिशों को नाकाम करने का एक ही तरीका है, नज़र उठाइए और डरिए मत, डटे रहिए।
The only, the only way to you know, the way intimidation
मेरे पास पीछे हटने का विकल्प नहीं है।
face up to fear and, and don't let it frighten you.
लाई की गिरफ्तारी से ठीक एक दिन पहले हांगकांग के तीन प्रमुख लोकतंत्र समर्थकों को जेल की सजा सुनाई गई थी। जोशुआ वोंग और उनके दो सहयोगियों को पिछले साल हुए प्रदर्शनों के दौरान अवैध ढंग से भीड़ इकट्ठा करने का दोषी पाया गया था। 24 के जोशुआ वोंग स्कूल के दिनों से ही हांगकांग में लोकतंत्र समर्थक अभियान से जुड़े हैं। पहली बार 14 साल की उम्र में वो छात्र नेता बनकर उभरे। फिर साल 2014 में अम्ब्रेला मूवमेंट के दौरान उन्होंने प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व किया। मांग थी कि हांगकांग के लोगों को अपना नेता चुनने का अधिकार मिलना चाहिए। अम्ब्रेला मूवमेंट में उनकी भूमिका के लिए उन्हें जेल में डाल दिया गया, लेकिन पिछले साल जेल से रिहा होने के कुछ ही दिनों के बाद हांगकांग के पुलिस मुख्यालय की घेराबंदी करने वाले प्रदर्शनकारियों में वो शामिल हो गए थे। ये प्रदर्शनकारी हांगकांग की चीन समर्थक नेता कैरी लैम के इस्तीफे और चीन से और अधिक आज़ादी की मांग कर रहे थे। ये प्रदर्शन बीते कई दशकों से हांगकांग का सबसे बड़ा राजनीतिक संकट बन गए थे।
इनकी शुरुआत संदिग्ध लोगों को चीन प्रत्यर्पित करने के बिल के विरोध में हुई। उन प्रदर्शनों के बाद पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच हिंसक झड़पें हुई थी और सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार किया गया था। एक साल बाद चीन ने हांगकांग के लिए एक नया सुरक्षा कानून लागू किया गया, जिसके तहत प्रदर्शनकारियों को सजा देना आसान हो गया। और उसके बाद प्रदर्शनकारियों के सामने ही दो रास्ता बचा, या तो वहीं रहकर जेल जाएं या फिर वहां से पलायन कर जाएं। इस सुरक्षा कानून के जवाब में ब्रिटेन ने हांगकांग के लोगों को वहां आकर रहने और काम करने की इजाजत देने का वादा किया। बीबीसी ने ऐसे ही एक शख्स से बात की।
Hello. Hello.
बोसान 28 साल के हैं। जब ब्रिटेन ने हांगकांग के ब्रितानी लोगों को नागरिकता देने के लिए नए वीजा सिस्टम की घोषणा की तो बोसान हांगकांग का अपना घर छोड़ अकेले ही ब्रिटेन आ गए।
Okay. Just you can see me and this is
ये मैं हूँ।
पिछले साल अगस्त में लोकतंत्र समर्थक प्रदर्शनों के बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया था।
a lot of policemen came.
कई पुलिस वाले एक साथ आए और सबको मारने लगे। मुझे भी। मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। मैंने देखा कई लोगों को चोट लगी। पुलिस ने उन्हें पीटा था। कुछ को तो सांस भी नहीं आ रही थी।
Uh, they they beat they beat up by the policemen. Some people they cannot breathe.
बोसान ने बताया कि उस रात लगी चोट से उबरने में उन्हें छह महीने लगे। शुरुआत में उन पर गैरकानूनी तरीके से इकट्ठा होने के आरोप लगे, पर बाद में आठ आरोप और लगा दिए गए, जिसमें गिरफ्तारी से मना करना और मारपीट शामिल था। वो बताते हैं कि इस साल पहली जुलाई को लागू हुए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून से पहले ही पुलिस उनका पीछा करने लगी थी, रात को फोन करती थी और उनके परिवार को धमकाती थी। तब उनके वकील ने उन्हें भाग जाने की सलाह दी।
Uh, my lawyer told me that it's
मेरे वकील ने कहा कि मुकदमा निष्पक्ष नहीं होगा और मुझे इसके बारे में सोचना चाहिए।
एक जुलाई से हांगकांग में नया सुरक्षा कानून लागू हो गया है। सैकड़ों प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें लोकतंत्र समर्थक कई बड़े नाम भी शामिल हैं। इससे हांगकांग के लोग डर गए हैं। ब्रिटेन की सरकार को लगता है कि करीब एक लाख लोग हांगकांग छोड़कर ब्रिटेन पहुंचेंगे।
ब्रिटेन की भी हांगकांग में खास दिलचस्पी रही है, क्योंकि वो ब्रिटेन का उपनिवेश था। ताइवान ने भी हांगकांग के लोगों को मदद का वादा किया है। पिछले कुछ महीनों में दर्जनों लोग नाव पर सवार होकर हांगकांग से ताइवान पहुंचे हैं। इसी साल अगस्त में पकड़े गए ऐसे ही 12 लोगों को चीन में बिना मुकदमा चलाए हिरासत में रखा गया है। लेकिन सिर्फ प्रदर्शनकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई से ही लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को झटका पहुंचाने की कोशिश नहीं हुई। कुछ हफ्ते पहले चीन ने एक ऐसा प्रस्ताव पारित किया जिसके तहत हांगकांग की आज़ादी का समर्थन करने वाले राजनेता बर्खास्त किए जा सकते हैं। जैसे ही हांगकांग की मिनी पार्लियामेंट में 4 विपक्षी सदस्यों को सरकार ने अयोग्य करार दिया। विपक्ष के 15 नेताओं ने भी अपने पद से ये कहते हुए इस्तीफा दे दिया कि हांगकांग में लोकतंत्र का अंत हो गया है। एक सांसद ने तो संसद में एक बैनर दिखाया जिस पर लिखा था, कैरी लैम हांगकांग को भ्रष्ट कर रही हैं।
कैरी लैम को चीन ने 2017 में हांगकांग की मुख्य कार्यकारी बनाया था। वो तभी से विवादों में है और शायद वहां की अब तक की सबसे कम लोकप्रिय नेता भी हैं। पहले उनके प्रत्यर्पण बिल का विरोध हुआ जब और अब वो अलोकप्रिय सुरक्षा कानून का समर्थन कर रही हैं। और ठीक एक साल पहले लोकतंत्र समर्थक आंदोलन का भविष्य ठीक लग रहा था। उनके उम्मीदवार स्थानीय चुनाव जीत रहे थे और चीन के समर्थन वाली सरकार दबाव में दिख रही थी। लेकिन अब हांगकांग की विधान परिषद में विपक्ष ही नहीं है और विपक्षी कार्यकर्ता या तो मुकदमों का सामना कर रहे हैं या फिर भाग गए हैं। तो क्या हांगकांग में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन का अंत हो गया है? सुनिए चीन मामलों के जानकार स्टीव सेंग क्या कहते हैं।
Well, Xi Jinping is not just any other Chinese leader.
Xi Jinping चीन के कोई साधारण नेता नहीं हैं।
His two immediate predecessors did wait, and by and large kept to the terms of the agreement over Hong Kong's and by and large respected Hong Kong's high degree of
उनके दो पूर्ववर्तियों ने हांगकांग के भविष्य को लेकर हुए समझौते को माना और उसे मिली स्वायत्तता का सम्मान किया, लेकिन Xi Jinping ऐसे नेता हैं जो मानते हैं कि वही हैं जो चीन को फिर से महान बना सकते हैं, और इसमें यह भी शामिल है कि हांगकांग चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की इच्छा के अनुसार व्यवहार करे।
Xi Jinping is a leader who believes that he is the leader who will make China great again.
तो फिर वो इंतजार क्यों करेंगे? ऐसा लगता है कि हांगकांग में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को अभी और संघर्ष करना होगा।
That includes making Hong Kong to behave properly in China.
आंदोलनकारी अपनी कोशिश जारी रखेंगे और चीन की सरकार भी उन्हें रोकने की हर संभव कोशिश करेगी।
So why would you wait? The pro-democracy movement in Hong Kong looks like that it has a very South Africa, looks like a walk in the park.
ऐसे में लोकतंत्र समर्थकों की लड़ाई वैसी ही होने वाली है जैसी नेल्सन मंडेला ने दक्षिण अफ्रीका में लड़ी थी।